नमस्कार, Reena's Food Corner में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में उल्टा वडा पाव बनाएंगे, जिसे पाव वडा भी कहते हैं। वडा पाव और उल्टा वडा पाव दोनों में एक ही तरह के मसाले इस्तेमाल होते हैं। वडा पाव का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में है। दोनों का मेथड सेम है। थोड़ा उलट फेर कर देते हैं तो इसका नाम उल्टा वडा पाव हो जाता है। जब हम वड़ा को तल करके पाव में डालते हैं तो वडा पाव हो जाता है, और जब हम पाव में आलू का मसाला डालते हैं उसके बाद बेसन लगा के तलते हैं तो वह उल्टा वडा पाव या पाव वडा कहलाता है। आइए देखिए इसे कैसे बनाते हैं। सबसे पहले इसके लिए चटनी बनाएंगे। वडा पाव मसाला बनाएंगे, जिसे फ्रिज में पाँच से छः महीने स्टोर करके रख सकते हैं। एक पैन को गर्म करेंगे, उसमें आधा कप डेसिकेटेड नारियल डालेंगे, वन फोर्थ कप लहसुन डालेंगे, आधा कप भुना हुआ मूंगफली डालेंगे जिसका मैंने छिलका निकाल दिया है, एक टेबलस्पून धनिया पाउडर या फिर साबुत धनिया ले लें, एक टेबलस्पून तिल लेंगे, एक टेबलस्पून जीरा लेंगे। लो फ्लेम पर एक से दो मिनट के लिए इसे ड्राई रोस्ट करेंगे। आप चाहे तो सबको अलग-अलग करके भून सकते हैं। लगातार चलाते हुए इसे भूनें। बिना तेल डाले आप इसे भूनें, क्योंकि नारियल, तिल और मूंगफली में ऑलरेडी तेल रहता है। तीखी वाली तीन लाल मिर्च ले लें, थोड़ा इसे भूनें। सौंधी सौंधी इसे जब खुशबू आने लगे तो आप गैस बंद कर दें। कलरफुल करने के लिए तीन टेबलस्पून इसमें काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालें। सबको मिला लें। ठंडा होने के लिए इसे अलग से बर्तन में रख लें। उसके बाद पीस लें। मैंने पीस लिया है। अब इसमें स्वादानुसार नमक डाल दें। इसे मिला लें। किसी एयर टाइट कंटेनर में आप इसे फ्रिज में रखें। अब उल्टा वडा पाव बनाएंगे। आइए देखिए इसे कैसे बनाते हैं। सबसे पहले बेसन का बैटर तैयार करेंगे। उसके लिए मैंने एक कप बेसन लिया है।
स्वाद अनुसार नमक, वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर, एक चुटकी हींग, सबको अच्छी तरह से मिला लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका बैटर तैयार करेंगे। एक साथ ज़्यादा पानी ना डालें, नहीं तो लम्स बन जाएगा। जब हम हल्दी डालते हैं तो उस वक्त बेकिंग सोडा ना डालें, जिससे ये लाल हो जाता है। यदि आपको सोडा डालने का मन करता हो तो लिक्विड सोडा डालें। फिर से थोड़ा पानी डालें और इसे मिला लें। इसी तरह से पानी बार बार डालें और इसे मिला लें। इसकी कंसिस्टेंसी न ज़्यादा गाढ़ा न ज़्यादा पतला होना चाहिए। अच्छी तरह से इसे फेंट लें, जिससे बैटर थोड़ा हल्का हो जाएगा। अब इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट करने दें। सात से आठ लहसुन की कलियाँ, हरी मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा। इसका क्रस्ट पेस्ट बना लें कुछ इस तरह से। डेढ़ से दो टेबल स्पून सरसों तेल डालें, एक चम्मच छोटी राई, अदरक लहसुन का पेस्ट, थोड़े से करी पत्ते, उसे कट करके डालें। इसे थोड़ा भून लें, पेस्ट को ज़्यादा ना भूनें। अब इस स्टेज में एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च, आधा चम्मच हल्दी। मसाले डालने वक्त गैस का फ्लेम ऑफ कर दें। इन मसालों को भून लें। कढ़ाई गरम ही है, उसमें भून लें, बिना गैस जलाए। अब इस स्टेज में तीन उबले आलू हाथों से क्रश करके डालें। इसे ज़्यादा मैश ना करें और ग्रेट भी ना करें। अच्छी तरह से इसे मिला लें। स्वाद अनुसार नमक। मिलाते हुए आलू का भुर्ता ना बना दें। छोटे छोटे टुकड़े जब मुंह में मिलते हैं खाने वक्त तो बहुत ही अच्छे लगते हैं। अब इसमें कटा हुआ धनिया पत्ता डाल दें और इसे अच्छी तरह से मिला लें। ठंडा होने के लिए रख दें। यदि भूनने वक्त आलू चिपक जाता है तो इन मसालों को फैला दें कढ़ाई में। ठंडा होने पर खुद भी निकल जाता है। इससे मसाले और भी क्रंची लगते हैं। बेसन का बैटर भी बहुत परफेक्ट हो गया है। मैंने लादी पाव लिया है। यदि आपके पास लादी पाव ना हो तो नॉर्मल पाव ले लें और बीच से थोड़ा सा पार्ट निकाल लें। उसको आप किसी भी रेसिपी में एज अ क्रम यूज़ कर सकते हैं। बीच से कट कर लें। अब असेंबल करेंगे। असेंबल करने के लिए आलू मसाला तैयार हो गया है। धनिया पत्ते की चटनी जो जनरली हम घर में बनाते हैं उसको ले लें। लहसुन वाली चटनी। सबसे पहले पाव में हरी चटनी लगा दें दोनों साइड। उसके ऊपर मसाले छिड़क दें। एक बार इसको बंद कर लें, फिर से खोलें और इसमें स्वाद अनुसार आलू मसाला डाल दें और इसे बंद कर दें। हल्के हाथों से इसे एक बार दबा दें जिससे ये खुलेगा नहीं।
इसे बीच से पकड़ें। अब चारों तरफ बैटर में इसे डुबोएं कुछ इस तरह से, जिससे साइड लॉक हो जाता है। अब ऊपर और नीचे साइड को बैटर में डालें। इस तरह से पकड़ें। तेल को चेक कर लें गरम है कि नहीं। हल्के हाथों से इसे कढ़ाई में डालें। इसे डिस्टर्ब ना करें एक दो मिनट के लिए। खुद भी ये बीच में आ जाता है। अब तेल को सर्कुलेट करेंगे, तब इसे पलट लें ध्यानपूर्वक। मीडियम फ्लेम पर ही इसे सेकें। गोल्डन ब्राउन होने पर इसे निकाल लें। उसी तरह से दूसरा डाल दें तलने के लिए। खाली जगह पे मैंने चूरा तलने के लिए डाला है। अब पाव को पलट लें। चूरा गोल्डन ब्राउन हो गया है, इसे निकाल लें और उल्टा वड़ा पाव को भी निकाल लें। मिर्च को बीच से कट करें और इसको गरम तेल में डाल दें और तुरंत ही इसे निकाल लें। इससे मिर्च का तीखापन कम होता है। अब इसे सर्व करेंगे। हरी चटनी, मूंगफली की चटनी, चूरा और मिर्च के साथ सर्व करें। उल्टा वडा पाव को एक बार कट करते हैं। वाह, कितना टेम्पटिंग लग रहा है। न खाने वाले भी मांग कर खाएंगे। बहुत ही अच्छा बना है, एक बार आप ज़रूर बनाएं। तो यह था उल्टा वडा पाव बनाने का आसान तरीका। आप इसे बनाएं और अपना अनुभव Reena's Food Corner में कमेंट करें। यदि आपको कोई सजेशन देना हो तो भी दें। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और शेयर भी करें। मेरे और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and thanks for watching.